किसान भाइयों, fruit fly एक ऐसी प्रजाति का कीट है कि इसके अटैक से आपको 40 से 50 परसेंट तक आर्थिक नुकसान हो सकता है और इसको अगर सही समय पे आप नहीं रोकेंगे तो इससे आपकी पूरी फसल भी बर्बाद हो सकता है। इसीलिए आज देश के हर छोटे बड़े किसान इस fruit fly के तबाही से परेशान हैं, क्योंकि ये fruit fly लगभग हर तरह के फलों और सब्जियों में अटैक करता है, खासकर साइट्रस, आम, सेब, अमरूद, पपीता, केला, खरबूज, तरबूज, खीरा जैसे फलों में और लौकी, करेला, कद्दू, टमाटर, बैगन जैसे सब्जियों में भी इसका बहुत ज़्यादा अटैक देखा जाता है और बहुत ही बुरी तरह से ये नुकसान भी पहुँचाता है। इसीलिए आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि इस fruit fly को कैसे कंट्रोल करना है और जो मैं आपको बताऊंगा उसे अगर ध्यान से सुनेंगे और समझ लेंगे तो आपके फसलों में fruit fly का नामो निशान नहीं मिलेगा। लेकिन उससे पहले आपको fruit fly को समझना होगा कि ये कब अटैक करता है, कैसे हमारे फसलों को ये नुकसान पहुंचाता है। अगर इन सब चीज़ों को आप समझ लेंगे तो आप fruit fly को बहुत ही आसानी से कंट्रोल कर लेंगे। इसीलिए सबसे पहले समझ लेते हैं कि fruit fly कब और कैसे हमारे सब्जियों और फलों को नुकसान पहुँचाता है। तो किसान भाइयों, fruit fly फूल लगने से फल पकने तक कभी भी अटैक कर सकता है। अब अगर बात करें कि ये fruit fly किस तरह से हमारे फसलों को नुकसान पहुंचाता है, तो किसान भाइयों ये कई तरह से हमारे फसलों को, फलों को नुकसान पहुंचाता है। जैसे जो फीमेल fruit fly होती है वो सबसे पहले हमारे फलों सब्जियों के ऊपरी सतह पे बैठती है और वहाँ अंडे देती है। उसके बाद जब वो अंडे लार्वा बनती है तो लार्वा फलों में छेद करके वहाँ रहने लगते हैं और वहीं खाना खाते हैं, बड़े होते हैं और हमारे फलों सब्जियों को नुकसान पहुँचाता है, जिससे हमारे फल और सब्जी ना खाने लायक रहते हैं और ना ही बाज़ार में बेचने लायक रहते हैं। इसके अलावा जब fruit fly बड़े हो जाते हैं, उड़ने की अवस्था में आ जाते हैं, तब ये हमारे पूरे प्लॉट में उड़ उड़ के नए फलों पे डंक मार देती है और फल में छेद कर देते हैं, जिससे अगेन हमारे फलों सब्जियों को नुकसान होता है। हमारे फल सब्जी जो होते हैं वो तेरे बेरे हो जाते हैं, वो सड़ने गलने लगते हैं और हमारे फल या सब्जी जो है वो बेचने के लायक नहीं रहता है और ना ही खाने के लायक रहता है। तो इस तरह से ये हमारे फसलों को, सब्जियों को, फलों को नुकसान पहुंचाता है। इसीलिए इसको कंट्रोल करना बहुत ही ज़रूरी होता है, वरना इससे हमें 40 से 50 परसेंट तो कम बोल रहा हूँ मैं, इससे ज़्यादा भी आर्थिक नुकसान हो सकता है। तो इसीलिए अब सबसे ज़रूरी बात करते हैं कि इस fruit fly को कंट्रोल कैसे करना है। तो देखो, fruit fly को कंट्रोल करने के लिए सबसे पहले आपको पूरे प्लॉट में ट्रैप लगाना होगा। जो fruit fly फेरोमोन ट्रैप आता है इसको आपको लगाना होगा। ये आपको बाज़ार में आसानी से मिल जाएगा। अगर बाज़ार में ना मिले तो आप इसे ऑनलाइन अमेजोन या फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हैं। ये ढक्कनदार प्लास्टिक का डब्बा होता है, इसके दोनों साइड छेद रहता है और, और इसके अंदर fruit fly को आकर्षित करने वाला पदार्थ रहता है, जिससे fruit fly आकर्षित होकर इसके अंदर जाती है और यही इसकी मरने की कारण बनती है। ये सबसे सस्ता और लॉन्ग लास्टिंग तरीका है fruit fly को कंट्रोल करने के लिए। ये fruit fly trap आपको एक एकड़ में कम से कम 20 से 25 लगाना चाहिए। इसमें आपको एक एकड़ में ज़्यादा से ज़्यादा दो हज़ार रुपये तक का खर्चा हो सकता है और एक बार ये लगा देंगे तो ये आपको काफ़ी दिनों तक fruit fly को कंट्रोल करने में मदद करेगा।
अब दूसरा जो सबसे ज़रूरी है fruit fly को कंट्रोल करने के लिए वो है कीटनाशक का प्रयोग। अगर आपने ये फेरोमोन ट्रैप लगा दिया है अपने फसलों में तब भी आपको इसका इस्तेमाल करना पड़ेगा, अगर आपने नहीं लगाया तब तो आपके पास कोई ऑप्शन ही नहीं बचता है, आपको करना ही पड़ेगा। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि हम कौन से कीटनाशक का प्रयोग करें जिससे हमें 100% fruit fly को कंट्रोल भी कर सकते हैं और हमारे फसलों को ज़्यादा नुकसान भी ना हो, क्योंकि बाज़ार में बहुत सारे ऐसे कीटनाशक हैं जिसके इस्तेमाल से fruit fly control तो हो जाते हैं, लेकिन उनके इस्तेमाल से हमारे फ्लावर ड्रॉप हो जाते हैं, जिससे अगेन हमें उपज ही नहीं मिल पाती है, तो उससे भी कोई फ़ायदा नहीं होता है, कुल मिला के उससे भी नुकसान ही हो जाता है। तो इसीलिए आज मैं आपको कुछ ऐसे कीटनाशक के बारे में बताऊँगा जो आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट भी ला के देगा fruit fly को कंट्रोल करने में और आपकी फ्लावर ड्रॉपिंग में भी कोई भी समस्या नहीं आएगी। और जिन कीटनाशक के बारे में मैं आपको आज बताऊंगा, अगर वो कीटनाशक आपके नज़दीकी दुकानों में आपको ना मिले तो आप उसी सेम टेक्निकल का कोई दूसरे कंपनी का कीटनाशक भी खरीद के इस्तेमाल कर सकते हैं, बशर्ते कि वो कंपनी अच्छी वाली होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई लोकल कंपनी हो और उसको आप खरीद के इस्तेमाल करते रहे हैं, उससे आपको ज़्यादा फ़ायदा शायद ही मिल पाएगा। तो इसीलिए ब्रांड भी आपको देख लेना है। तो इस लिस्ट के पहले नंबर पे जो कीटनाशक है उसके बारे में कहने से पहले कहना चाहूँगा कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाली बेल की घंटी भी दबा ले, ताकि ऐसे ही खेती से जुड़ी वीडियोज़ आपको मिलती रहे। और अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूले। तो किसान भाइयों, इस लिस्ट के पहले नंबर पे जो कीटनाशक है वो है डॉ एग्री साइंस का tracer insecticide. इसमें जो टेक्निकल आता है वो है स्पाइनोसेड 45% एस सी यानी सस्पेंशन कॉन्सेंट्रेट। ये पानी में घुलनशील होता है। अगर इसकी सटीक डोज की बात करें तो किसान भाइयों, प्रति तीन लीटर पानी में ये ट्रेसर आपको एक एम एल लेना है। मतलब अगर आपके पास पंद्रह लीटर की टंकी है तो उसमें आप पाँच से छः एम एल ट्रेसर घोल के स्प्रे कर सकते हैं। डोज इससे ज़्यादा ना लें, इतना ही काफ़ी होता है। हालांकि ये थोड़ा महंगा होता है, लेकिन इसके इस्तेमाल से आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा और इसके इस्तेमाल से आपके फ्लावर ड्रॉप भी नहीं होंगे। साथ ही जो हमारे सहयोगी कीट होते हैं मधुमक्खी, उनको भी ये नुकसान नहीं पहुंचाता है। जिनको नहीं पता उनको बता दूं कि मधुमक्खी जो है वो हमारे फ्लावर की पॉलिनेशन में सहायता करती है। इससे जो है फ्रूट सेटिंग में हमें मदद मिलती है। इसीलिए मधुमक्खी का आना हमारे फसलों में, सब्जियों में अच्छी बात होती है। इसीलिए मधुमक्खी को बहुत सारे किसान भाई प्रेफर करते हैं अपनी फसलों में। तो इस तरफ से भी ट्रेसर आपके लिए बेस्ट ऑप्शन होता है। और इसके एक बार के प्रयोग से ये आपके फलों को, सब्जियों को पंद्रह दिनों तक fruit fly से प्रोटेक्ट करता है। और इसका दूसरा स्प्रे कम से कम बारह दिन के बाद ही करें, मतलब आज अगर इसका एक स्प्रे करेंगे तो इसके बारह दिन के बाद ही इसका दूसरा स्प्रे करें, इससे पहले इसका दूसरा स्प्रे ना करें। और एक बात आपको यहाँ पे बता दूं कि जब भी आप इसका स्प्रे करें या फिर किसी भी कीटनाशक का स्प्रे करते हैं अपने फसलों में तो उसे शाम के टाइम ही करें, उससे आपको ज़्यादा रिजल्ट भी मिलता है और आपके फसलों को स्ट्रेस में जो जाने की संभावना होती है वो भी कम हो जाती है।
अब बात करते हैं इस लिस्ट के दूसरे नंबर पे जो कीटनाशक है उसके बारे में। तो किसान भाइयों, इस लिस्ट के दूसरे नंबर पे जो कीटनाशक है वो है बायर कंपनी का solomon insecticide. इसमें आपको बीटा साइफ्लूथ्रिन आठ दशमलव उनपचास परसेंट और इमिडाक्लोप्रिड तीन सौ ओडी उन्नीस दशमलव इक्यासी परसेंट देखने को मिलता है। ये टेक्निकल भी fruit fly को कंट्रोल करने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त माना जाता है और इसका स्प्रे अगर आप बारिश के दिनों में करते हैं तब तो आपके लिए ये बेस्ट ऑप्शन होता है, क्योंकि इसके स्प्रे से 20 मिनट बाद अगर बारिश आ भी जाती है तब भी ये अपना काम कर देती है आपके फसलों में। लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि अगर आपके फसलों में मधुमक्खी की ज़रूरत हो या फिर आप चाहते हैं कि मधुमक्खियों को ज़्यादा नुकसान ना हो तो इसका स्प्रे आप शाम के टाइम करें, मतलब ऐसे समय जब सूरज डूबने लगे और मधुमक्खी जो है वो आपके खेतों से चला जाए, वैसे समय आप इसका स्प्रे करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। और इसके एक बार के स्प्रे से ये आपके फलों सब्जियों को 14 से 15 दिनों तक प्रोटेक्ट कर सकता है fruit fly से। और इसका जो दूसरा स्प्रे आपको करना है वो कम से कम 10 से 12 दिन के बाद ही करें। अगर इसकी परफेक्ट डोज की बात करें तो किसान भाइयों 15 लीटर की जो टंकी आती है उसमें आपको सोलोमोन 8 से 10 एम एल घोल के स्प्रे करना है। अगर डोज इससे ज़्यादा आप लेते हैं, बहुत सारे किसान भाई ऐसे गलती करती है, तो उससे आपके फसल स्ट्रेस में जा सकता है, तो इस बात को आप समझ लीजिए। तो जो बातें मैंने आपको इस वीडियो में बताया है, जो फेरोमोन ट्रैप वाला बात है और जिन कीटनाशक के बारे में आपको बताया हूँ, इसको अगर सही तरीके से आप इस्तेमाल करते हैं तो आपको 100% fruit fly से छुटकारा मिल जाएगा। और इसी तरह से अगर आप चाहते हैं कि white fly को कैसे कंट्रोल करना है तो आप यहाँ क्लिक करें। इस वीडियो में मैंने डिटेल में आपको बताया है कि white fly को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, तो जाइए और देखिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।